जून 2023 में इंडियन के वेस्टर्न कोस्ट पर आए Cyclone बिपरजॉय के बारे में तो आप सबने सुना और पढ़ा होगा। इस Cyclone से गुजरात और पाकिस्तान में भारी तबाही मची थी और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को केवल गुजरात से ही लगभग 80,000 से ज़्यादा लोगों को इवैक्यूएट करना पड़ा था। साथ ही एक एस्टिमेट के अनुसार इस Cyclone ने गुजरात की इकोनॉमी को 1200 करोड़ से भी ज़्यादा का नुकसान पहुंचाया था। हालांकि ये पहला इंस्टेंस नहीं था जब इंडिया को Cyclone से हुए जान माल का नुकसान सहना पड़ा हो। इससे पहले भी कई बार हमें Cyclone से हुए भारी तबाही का सामना करना पड़ा है। अगर आपको याद हो तो 1999 में ओडिशा में आया सुपर Cyclone ट्वेंटिएथ सेंचुरी का सबसे सीवियर Cyclone माना जाता है, जिसने 10,000 से भी ज़्यादा जिंदगियां छीन ली थी और करोड़ों का नुकसान पहुंचाया था। इसके अलावा हाल के सालों में इंडिया को कई सारे सीवियर Cyclones जैसे कि अम्फान, टाउकटाई, फानी एटसेट्रा को फेस करना पड़ा और इमरजेंसी मेजर्स लेने पड़े थे। अब सवाल ये उठता है कि आखिर ये Cyclones हैं क्या? क्या सारे ही Cyclones इतने डिस्ट्रक्टिव होते हैं? इनका ओरिजिन कैसे और कहाँ होता है और आखिरकार इनके इतने अतरंगी नाम क्यों होते हैं? आज के इस डिस्कशन में हम इन्हीं सब सवालों का जवाब जानने की कोशिश करेंगे। क्या आपने कभी ये सोचा है कि Cyclone वर्ड ओरिजिनेट कैसे होगा? दरअसल Cyclone word Greek word cyclos से ओरिजिनेट हुआ है, जिसका मतलब होता है कॉइल ऑफ स्नेक। जी हाँ, आपने बिल्कुल सही सुना। आप अगर Cyclones को देखें तो ये स्नेक कॉइल यानी सांप की कुंडली जैसे ही दिखाई देता है। Cyclone का फॉर्मेशन एक कॉम्प्लेक्स मेटेरोलॉजिकल फेनोमेनन है जिसमें एटमॉस्फेरिक प्रेशर एक बेहद इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। एयर से अर्थ की सरफेस पर पड़ने वाला फोर्स या प्रेशर को हम एटमॉस्फेरिक प्रेशर कहते हैं। जब किसी जगह एयर वार्म होता है और वो एयर वर्टिकली राइज करता है, जिससे उस जगह एयर की कमी हो जाती है और ऐसे जगह को ही लो प्रेशर कहा जाता है। सिमिलरली कोल्ड जगहों पर या ठंड जगहों पर जहां एयर कोल्ड होता है वहां एयर सिंक करता है, नीचे की ओर आता है, जिससे वहां हाई प्रेशर जोन क्रिएट हो जाता है। Cyclone या जिसे हिंदी में हम चक्रवात भी कहते हैं, वो ऐसा स्टॉर्म है जो ओशियन में सर्कुलर मोशन करता है। टेक्निकली कहें तो लो एटमॉस्फेरिक प्रेशर पॉइंट के पास सर्कुलर मोशन में घूमने वाली विंड से ओरिजिनेट हुए स्टॉर्म को Cyclone कहा जाता है। Cyclone इनवर्ड डायरेक्शन में स्पाइरलिंग मूवमेंट करते हुए मूव करते हैं और कोरियोलिस फोर्स की वजह से इनमें विंड की डायरेक्शन नदर्न हेमिस्फीयर में एंटी क्लॉकवाइज और सदर्न हेमिस्फीयर में क्लॉकवाइज रहती है। जनरली Cyclones स्पाइरल शेप में ही देखने को मिलते हैं। हर साल इंडियन सबकॉन्टिनेंट में 5 से 6 Cyclones Formed होते हैं और ये ज्यादातर बे ऑफ बंगाल में ही देखने को मिलते हैं। लेकिन क्लाइमेट चेंज की वजह से अरेबियन सी में Cyclones का फॉर्मेशन भी इंक्रीज हो रहा है। वहीं दुनिया भर में 70 से 90 साइक्लोनिक सिस्टम हर साल जनरेट होते हैं। Cyclone अपने साथ हेवी रेनफॉल और स्टॉर्म ले आता है जो कोस्टल एरिया में भारी तबाही का कारण बनता है। बात अगर क्लासिफिकेशन की की जाए तो Cyclones दो टाइप्स के होते हैं, टेम्परेट और ट्रॉपिकल Cyclones. दोस्तों, अर्थ को स्टडी करने और बेहतर ढंग से समझने के लिए कुछ इमेजिनरी लाइंस बनाई गई हैं। उन्हीं में से 23.5 डिग्री नॉर्थ और साउथ को रिस्पेक्टिवली लाइन ऑफ कैंसर और लाइन ऑफ कैप्रिकॉन कहा जाता है। इन दो लाइंस के बीच के एरिया को ट्रॉपिकल और इन दोनों लाइन से बाहर अगर हम 60 डिग्री नॉर्थ और साउथ की तरफ देखेंगे तो उन रीजन को टेम्परेट जोन कहा जाता है और यहाँ आने वाले Cyclones को इसी वजह से ट्रॉपिकल और टेम्परेट Cyclone में डिवाइड कर दिया गया है। ये जोन्स मेनली टेम्परेचर डिफरेंस को दर्शाते हैं। जहां ट्रॉपिकल जोन में हाई टेम्परेचर देखने को मिलता है, वहीं टेम्परेट जोन में कंपेरेटिवली लो टेम्परेचर होता है। और इस टेम्परेचर डिफरेंस का रीजन है यहाँ सन से आने वाले रेडिएशन या टेम्परेचर, जिसे हम इंसोलेशन यानी इनकमिंग सोलर रेडिएशन भी कहते हैं। ट्रॉपिकल Cyclones जहां 30 डिग्री नॉर्थ से 30 डिग्री साउथ लैटिट्यूड के बीच में जनरेट होते हैं, वहीं temperate cyclones mainly frontal cyclones होते हैं जो मिड लैटिट्यूड रीजन्स में डेवलप होते हैं। टेम्परेट Cyclones के कंपैरिजन में ट्रॉपिकल Cyclones ज्यादा डिवास्टेटिंग होते हैं। लेकिन ट्रॉपिकल Cyclones बनते कैसे हैं, आइए देखते हैं। ट्रॉपिकल Cyclones के डेवलप होने के लिए कुछ कंडीशंस का फुलफिल होना बहुत जरूरी है। पहला है sea surface temperature. Tropical cyclones develop होने के लिए ओशनिक सरफेस का टेम्परेचर 27 डिग्री से ज्यादा होना जरूरी है, क्योंकि हाई टेम्परेचर से वाटर का evaporate होता है और लार्ज अमाउंट में मॉइस्चर मिलता है जो Cyclone को कॉन्स्टेंटली एनर्जी प्रोवाइड करता है। इस हॉट ओशनिक सरफेस के ऊपर से होकर जाने वाली एयर इसके कांटेक्ट में आने से गर्म हो जाती है और रास्ते में मॉइस्चर कैप्चर कर लेती है और वहां बने लो प्रेशर से वर्टिकली राइज करने लगती है। moist air में बढ़ती हाइट के साथ कंडेंसेशन होता है और इससे निकलने वाली लेटेंट हीट एयर को और गर्म कर देती है, जिससे क्लाउड्स का फॉर्मेशन होता है। लेटेंट हीट वेपर के वाटर में कन्वर्ट होने पर रिलीज होने वाली हीट को कहते हैं। यही रीजन है ट्रॉपिकल Cyclones 30 डिग्री नॉर्थ से 30 डिग्री साउथ में ही डेवलप होते हैं, जहां पर टेम्परेचर ज्यादा होता है, सन की रेस डायरेक्टली पहुंचती है वहां पे। सी सरफेस टेम्परेचर के बाद दूसरा कंडीशन है कोरियोलिस फोर्स का। अर्थ की रोटेशन की वजह से एक इमेजिनरी फोर्स जनरेट होता है जिसे हम कोरियोलिस फोर्स कहते हैं और यही कोरियोलिस फोर्स एयर में सर्कुलर फ्लो डेवलप करता है। इसी कोरियोलिस फोर्स की वजह से नदर्न हेमिस्फीयर में Cyclone में विंड की डायरेक्शन एंटी क्लॉकवाइज और सदर्न हेमिस्फीयर में क्लॉकवाइज रहती है। इक्वेटर के पास कोरियोलिस फोर्स का इफेक्ट लगभग जीरो होने की वजह से 5 डिग्री नॉर्थ से 5 डिग्री साउथ लैटिट्यूड के बीच में कोई Cyclone डेवलप नहीं हो पाता और इसे डोल्ड्रम के नाम से जाना जाता है। ट्रॉपिकल Cyclones के फॉर्म होने का तीसरा रिक्वायरमेंट है existence of low pressure system. Geography की भाषा में Low-Pressure Areas वो एरियाज हैं जहां का एयर टेम्परेचर रिलेटिवली हाई होता है और हायर टेम्परेचर होने की वजह से वो एयर अपर डायरेक्शन की ओर मूव करने लगता है, जिससे उस एरिया में एक एटमॉस्फेरिक लो प्रेशर क्रिएट होता है। लो प्रेशर से बने एयर के वैक्यूम को पूरा करने के लिए आसपास की एयर तेजी से इस एरिया की ओर मूव करती है, जिससे ओशनिक सरफेस पर एक कन्वर्जिंग विंड सिस्टम क्रिएट होता है। विंड मूवमेंट की ये डायनामिक्स Cyclone के फॉर्मेशन के लिए एसेंशियल होता है। इसके अलावा एटमॉस्फेरिक इंस्टेबिलिटी भी ट्रॉपिकल Cyclone फॉर्म होने के लिए एक जरूरी फैक्टर है। जब warm air कोल्ड एयर के ऊपर रहता है तो ऐसे में नीचे की कोल्ड एयर का राइज नहीं हो पाता और एटमॉस्फेयर स्टेबल रहता है। लेकिन वही जब इसका उल्टा हो जाए, यानी warm air नीचे और कोल्ड एयर ऊपर हो, तब warm air जो कि सराउंडिंग एयर से हल्की होती है, उसका वर्टिकल राइज होता है, जिससे एटमॉस्फेयर अनस्टेबल हो जाता है। Cyclone के फॉर्मेशन के लिए एयर का वर्टिकल मोशन एटमॉस्फेरिक इंस्टेबिलिटी से ही मिलता है। दोस्तों, इन सभी कंडीशंस के मिलने से ही Cyclone का फॉर्मेशन हो पाता है। Cyclone का फॉर्मेशन, जैसा कि हमने पहले भी डिस्कस किया कि एक कॉम्प्लेक्स फिनोमेना है, इसे फॉर्म होने के लिए कई सारे फैक्टर्स को मिलना जरूरी होता है और ये कई सारे स्टेजेस में डेवलप होते हैं। Cyclone का फॉर्मेशन शुरू होता है ओशन वाटर के इवोपरेशन होने से। Cyclone के इनिशियल स्टेज में ओशनिक वाटर के warm होने से इवोपरेशन होता है और ये एयर के साथ वर्टिकली राइज करते हैं और एक हाइट पर जाकर मासिव वर्टिकल क्यूमुलस क्लाउड बनता है। फिर Cyclone के मेच्योर स्टेज में इस प्रोसेस की इंटेंसिटी और बढ़ जाती है और स्टॉर्म फॉर्म होने लगते हैं, जिसके कारण ट्रोपोपॉज लेवल पर मासिव क्लाउड बन जाते हैं और साथ ही इन स्टॉर्म्स की इंटेंसिटी भी इंक्रीज होने लगती है। इस स्टेज में क्लाउड्स एक सर्टेन हाइट पर हॉरिजॉन्टली स्प्रेड होते हैं। इसी हाइट पर एयर और क्लाउड्स के स्प्रेड होने की वजह से एक हाई प्रेशर बेल्ट फॉर्म होती है, जहां से एयर डाउनवर्ड मोशन करते हुए नीचे को आती है। इस पूरे एयर सिस्टम के हायर स्पीड पर रोटेट होने की वजह से इस एरिया के सेंटर में एयर श्रिंक हो जाती है और एक एक्सट्रीमली low-pressure जोन बनता है, जिसे हम Cyclone की आई मतलब आंख कहते हैं। Cyclone की आई पर लो प्रेशर होने की वजह से कोई रेनफॉल नहीं होता और ये एक काम और स्टेबल एटमॉस्फेयर क्रिएट करता है। लेकिन Cyclone के बाहरी लेयर्स और वॉल्स पर हेवी रेनफॉल होता है, जो इस पूरे सिस्टम को बैलेंस करने का काम करता है। Cyclone अपने लास्ट स्टेज में कोस्ट से टकराता है, जिसे हम लैंडफॉल भी कहते हैं, और वहां से फर्दर लैंड की ओर ट्रैवल करता है। लेकिन लैंड में आने के बाद Cyclone का एनर्जी सोर्स यानी कि मॉइस्चर खत्म हो जाता है और इसी वजह से Cyclone वीक होने लगता है और ये बहुत तेजी से खत्म होते होते बिल्कुल समाप्त हो जाता है। लेकिन टेम्परेट Cyclone की formation process, stages etcetera tropical cyclone से काफी अलग होते हैं। टेम्परेट Cyclones उन Cyclones को कहा जाता है जो मिड लैटिट्यूड यानी 35 डिग्री से 65 डिग्री लैटिट्यूड के बीच में ओरिजिनेट होते हैं। ये नॉर्थ और साउथ दोनों पोल्स के साइड में हम देख सकते हैं। ये Cyclones वेस्ट की डायरेक्शन को मूव करते हैं और विंटर्स में इनका फॉर्मेशन ज़्यादा आसान होता है। इनका फॉर्मेशन ट्रॉपिकल फॉर्मेशन से बिल्कुल अलग है। पोलर और ट्रॉपिकल एयर मास के आपस में मिलने से इन Cyclones का फॉर्मेशन होता है। दरअसल ट्रॉपिक्स की warm ह्यूमिड एयर मास और पोलर कोल्ड एयर मास के मिलने से फ्रंट्स बनते हैं, जिससे टेम्परेट Cyclone फॉर्म होते हैं। एयर मासेस एयर की लार्ज क्वांटिटी होती है जिसका टेम्परेचर, ह्यूमिडिटी एटसेट्रा किसी भी लैटिट्यूड पर सेम रहता है। दो डिफरेंट एयर मासेस के मिलने पर फॉर्म हुई बाउंड्री को फ्रंट कहा जाता है। फ्रंट्स पर कोल्ड एयर डेंस और हैवी होने की वजह से warm एयर को पुश कर ऊपर उठा देता है। इस मीटअप से इंस्टेबिलिटी क्रिएट होती है और एक low-pressure area जनरेट हो जाता है। इस लो प्रेशर से जनरेट हुए वैक्यूम को फिल करने के लिए सराउंडिंग एयर रश करती है।
अर्थ की रोटेशन से ये प्रोसेस और इंटेंस होती है, जिससे टेम्परेट साइक्लोन डेवलप होता है। Cyclones की स्टडी में साइक्लोन के बनने और टाइप्स के अलावा एक और मेजर डायमेंशन है और वो है नोमेनक्लेचर ऑफ Cyclones, यानी Cyclones का नामकरण कैसे किया जाता है। Cyclones के नाम की बात करें तो ये नाम केवल ट्रॉपिकल Cyclones के लिए ही रखे जाते हैं। टेम्परेट Cyclones को कोई भी नाम नहीं दिया जाता है। ट्रॉपिकल Cyclones के नोमेनक्लेचर प्रोसेस इंक्लूसिव हैं, यानी इनके नेमिंग प्रोसेस में साइक्लोन से अफेक्टेड कंट्रीज बारी बारी से इनका नाम रखती हैं और ये प्रोसेस वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन यानी डब्ल्यूएमओ की देखरेख में होता है। बात अगर इंडियन ओशन की की जाए तो 2004 में इस रीजन के 8 कंट्रीज श्रीलंका, इंडिया, पाकिस्तान, मालदीव्स एटसेट्रा इस रीजन में आने वाले Cyclones का नामकरण करते हैं। हाल ही में आए ट्रॉपिकल Cyclones बिपरजॉय का नाम बांग्लादेश द्वारा दिया गया है। इसके अलावा इन ट्रॉपिकल Cyclones को दुनिया के अलग रीजन्स में डिफरेंट डिफरेंट नामों से भी जाना जाता है। कैरेबियन सी और यूएसए में आने वाले Cyclones को हरिकेन कहा जाता है। वहीं चाइना सी में आने वाले Cyclones को टाइफून, जापान में टाइफू और नॉर्थ ऑस्ट्रेलिया में आने वाले Cyclones को विली विली के नाम से भी जाना जाता है। दोस्तों, हमारे प्यारे भारत में वेस्ट बंगाल से शुरू होकर ओडिशा, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु और वेस्ट कोस्ट में केरला से लेकर गुजरात तक 7516 किलोमीटर की ये डिस्टेंस में फैली एक लंबी कोस्टलाइन पाई जाती है, जिसका 76% एरिया साइक्लोन प्रोन माना जाता है। ज्योग्राफर्स इस एरिया को इंडियन साइक्लोन कॉरिडोर के नाम से भी जानते हैं। Cyclones ह्यूमन लाइफ और इंफ्रास्ट्रक्चर्स को हैविली डैमेज करते हैं और इसलिए इस डिजास्टर को अच्छे से मैनेज करना भी एक बड़ा चैलेंज है। इस डिजास्टर के इफेक्टिव मैनेजमेंट के लिए कुछ स्ट्रक्चरल और नॉन स्ट्रक्चरल मेजर्स अपनाए गए हैं। स्ट्रक्चरल मेजर्स के under cyclone shelters, cyclone resistant buildings, canals, drains का कंस्ट्रक्शन और साथ ही कम्युनिकेशन और पावर ट्रांसमिशन नेटवर्क्स को भी स्टैब्लिश किया गया है। वहीं नॉन स्ट्रक्चरल मेजर्स के under early warning dissemination system, coastal zones का मैनेजमेंट, आम लोगों में अवेयरनेस, डिजास्टर रिस्क मैनेजमेंट जैसे कदम उठाए गए हैं। इन प्रयासों से साइक्लोन की वजह से होने वाले लॉस को कम करने में भी मदद मिली है। इसी के साथ आज का डिस्कशन यहीं समाप्त करते हैं और मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद।